हेलो थ्री फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोगों को बढ़िया होना भी चाहिए। आज कहने को कुछ नहीं है तो सीधा वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो भी बकवास होगी वीडियो के लास्ट पे कर लेंगे या कि बीच में कर लेंगे। तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब मार दो। मैं फटाफट से आप लोगों को पिछला एपिसोड बता देता हूँ। पिछले एपिसोड में हमने देखा था जो यान गु युआन को बचाता है और लियान के द्वारा बुलाए गए कांगरी ग्रुप के दो ओरिजिन किंग लेवल के वॉरियर्स की लंका लगा देता है। उन वॉरियर्स को भी समझ में नहीं आता कि वो मर कैसे गए। जिसके बाद हमने देखा था जियान गु युआन से मिलता है, काफी सारी बातें करता है। इसके बाद कहता है अब इस छुटकू का क्या करना है, जिस पर गु युआन कहते हैं इसने काफी सारे लोग को मारे तो ये कहीं भी जाएगा तो ये मारा ही जाएगा। जिस पे जुआन कहता है इसका मेरे पास थोड़ा सा यूज है, आप इस प्रोडक्ट को मेरे पास दे दो। जिस पे गु युआन कहता है ठीक है भाई, मेरे को तेरे ऊपर ट्रस्ट है, तू रख ले। जिसके बाद जुआन कहता है अब इसके मज-, इसका यूज करके मैं कांगरी ग्रुप को ब्लैकमेल करूंगा। जिस पे गु युआन कहते हैं बेटा अपना ध्यान रखियो, हमको तुम पे पूरा भरोसा है, पर कांगरी ग्रुप काफी ज्यादा स्ट्रांग है। जिस पे जुआन कहता है फिकर नॉट, मैं देख लेगा। इसके बाद हमने देखा था जोयान लियान को लेकर वहां से निकल जाता है। गु युआन भी बाकी सभी लोगों को लेकर युनलुओ एकेडमी निकल गए थे। जिसके बाद जुआन गु लियान को मारता है दो चार थप्पड़, उससे पूछता है कांगरी ग्रुप के बारे में। जब उसे सब कुछ पता चल जाता है तो वो लियान को बेहोश करके कांगरी ग्रुप की डायरेक्शन पे निकल जाता है। साथ ही उसे पता चला था कांगरी ग्रुप के दो लोग टॉप हंड्रेड में भी है और उनकी पावर कम से कम एम्परर कल्टीवेशन लेवल पर तो होनी ही चाहिए। और ये जो कांगरी ग्रुप था ये ग्रीन सन सिटी में था और वहाँ के लोग भी काफी ज्यादा खतरनाक थे। और ग्रीन सन सिटी में जो यान भी पहुंच गया था और वो एपिसोड मैंने वहीं पर एंड किया था। तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। जो ग्रीन सन सिटी होती है उसमें कांगरी ग्रुप की तीन ब्रांचेस थी जो कि ग्रीन सन सिटी की चारों डायरेक्शन में थी और वो अपने हाथ से ग्रीन सन सिटी को कंट्रोल करते थे। साथ ही लियान के जो बिग ब्रदर थे ली इन, वो कांगरी ग्रुप के हाई पोजीशन में होते हैं और उनकी हैसियत के साथ कोई भी उनके साथ आसानी से खिलवाड़ नहीं कर सकता था। साथ ही कांगरी ग्रुप की एक ब्रांच के वो नेता भी थे। जिसके बाद हमें सिटी के नॉर्थ एरिया का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एक खूबसूरत बगीचे के अंदर कांगरी ग्रुप की एक ब्रांच होती है और उसमें ग्रीन कलर के कपड़े पहने हुए एक हाफिज मैन बैठा हुआ था। आई मीन एक पवेलियन के सामने खड़ा हुआ था और उसके सामने एक साफ झील होती है जिसे देखकर वो स्माइल कर रहा होता है। जिसके बाद कहता है अभी कुछ महीने बाकी हैं और ये सेक्ट मास्टर का जन्मदिन है, तो इस बार हमें उनके लिए एक काफ़ी बड़ा प्राइज सोचना होगा और उन्हें देना होगा। हालांकि ये हाफिज मैन थोड़ा सा ओल्ड दिखाई दे रहा था, लेकिन वो स्टार्टिंग तीसवें दशक में होता है, मतलब तीस साल के ऊपर। और ये लियान के बिग ब्रदर ली इन थे और इतनी कम एज में इतनी पावर रखने में कैपेबल होने के लिए उनके टैलेंट को कांगरी ग्रुप में सबसे स्ट्रॉन्ग कहा जाता था। और इसी वजह से कांगरी ग्रुप के सेक्ट मास्टर जू कांघाई ली इन को अपने क्लेन के उत्तराधिकारी के तौर पर भी देखते थे और उसे वो सभी चीजें दी जाती थी जिसकी उसे जरूरत होती थी। यहाँ तक कि उसे एक ब्रांच का लीडर भी बना दिया गया था। साथ ही ली इन ने भी किसी को निराश नहीं किया था और उसके टैलेंट और स्ट्रेंथ को देखते हुए कांगरी ग्रुप के जो एल्डर्स थे वो भी उसकी काफ़ी तारीफ किया करते थे और उन्हें पता था कि अगर कुछ भी अनएक्सपेक्टेड नहीं होता तो फ्यूचर में क्लेन लीडर ली इन ही होगा। और यही एक वजह थी कि ली इन कुछ महीनों बाद सेक्ट मास्टर के हो रहे जन्मदिन के लिए पूरा ध्यान दे रहा था ताकि वो उन्हें उनके बर्थडे में एक बड़ा सा गिफ्ट दे सके। हालांकि जब वो सोच रहा था कि आखिरकार उन्हें क्या गिफ्ट देना चाहिए तभी एक सर्वेंट लीन की तरफ देखते हुए कहता है मास्टर मेरे पास एक सजेशन है, लेकिन मुझे नहीं पता कि आपको ये पसंद आएगा या नहीं। तभी लीन भौहें चढ़ाते हुए कहता है अरे जल्दी मुझे इसके बारे में बताओ।
ये जो सर्वेंट था ये उसका भरोसेमंद साथी था, इसीलिए उसे उसकी ज़्यादा परवाह करने की जरूरत नहीं थी। तभी वो सर्वेंट कहता है, मैंने सुना है कि सेक्ट मास्टर कई दिनों से कल्टीवेशन में है और बाहर नहीं आए, साथ ही मैं सरप्राइज हूँ कि क्या मास्टर सेक्ट मास्टर के कल्टीवेशन मेथड को जानते हैं। तभी लीन कहता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सेक्ट मास्टर की cultivation technique dry blood spirit technique है। ये सुनकर वो सर्वेंट हंसने लगता है और रिस्पेक्टेडली कहता है, ड्राई ब्लड स्पिरिट टेक्निक, मैंने भी इस टेक्निक के बारे में सुना है और इसका कल्टीवेशन करना बहुत पेनफुल होता है। साथ ही सेक्ट मास्टर कुछ दिनों से एकांतवास में है तो फिर उन्हें भी इस कल्टीवेशन की समझ होनी चाहिए। इस पर लीन चुप रहता और कुछ भी नहीं कहता, वो बस उस सर्वेंट की बात को ध्यान से सुन रहा होता है और उनकी आंखों में लाइट फ्लैश हो रही होती है। तभी सर्वेंट कहता है, मैंने भी इसके बारे में पहले सुना है और इस कल्टीवेशन मेथड को अपग्रेड करने का एक शॉर्टकट भी है और अगर मास्टर सेक्ट मास्टर को वो शॉर्टकट बता सकते हैं तो मुझे लगता है कि उनके लिए काफ़ी बड़ा प्राइज होगा। ये सुनकर लीन हंसने लगता है और तुरंत ही उस सर्वेंट की तरफ आते हुए कहता है, ठीक है मुझे बताओ कि आखिरकार वो क्या तरीका है। इस टाइम पे तो लीन उस सर्वेंट को काफ़ी ज़्यादा खुश होकर देख रहा होता है। लीन को एक्साइटेड देखकर वो सर्वेंट भी काफ़ी ज़्यादा खुश होता है क्योंकि उसने इस मेथड को एक एशियन बुक में पढ़ा था। साथ ही उसे पता था कि अगर लीन फ्यूचर में कांगरी ग्रुप का सेक्ट मास्टर बनेगा तो उसकी भी पोजीशन बढ़ जाएगी। तभी वो बंदा बोलता है, मैंने जिस मेथड के बारे में सुना है वो है हंड्रेड कुंवारी लड़कियों के हार्ट को इकट्ठा करना और उससे ब्लड एसेंस निकालना है और इस ब्लड एसेंस को एक पिल में रिफाइन करना है और इसके बाद इसे स्वेलो करने के बाद आधी मेहनत के साथ दो गुना रिजल्ट मिलेगा और dry blood spirit technique upgrade भी हो सकती है। लीन जब ये सुनता है तो वो खुश होने से पहले तो शौक हो जाता है क्योंकि उसने सोचा था कि इसके लिए रेयर मेडिसिनल हर्ब्स की ज़रूरत होगी। उससे उम्मीद नहीं थी कि ये इतनी सरल विधि होगी, मतलब लड़कियों की ज़िंदगी मेडिसिनल हर्ब से भी ज़्यादा सस्ती है इसके लिए, हैं? लीन तुरंत ही कहता है, मैं उस ब्लड पिल को कैसे रिफाइन कर सकता हूँ? तभी लीन कहता है, जब तक मैं ब्लड से एसेंस निकालता हूँ और पिल को रिफाइन कर सकता हूँ मुझे किसी चीज़ का फर्क नहीं पड़ता, मुझे सिर्फ इसे रिफाइन करने के लिए एक ग्रेट एल्केमिस्ट की जरूरत है, बाकी किसी दूसरी मदद की नहीं। इस टाइम पे लीन को अच्छे से पता था कि अगर वो ये पिल रिफाइन करके गिफ्ट के तौर पर पेश करता है तो ये हर एक प्राइस से काफी बड़ा प्राइस होगा। जिसके बाद वो कहता है, कोई है, कुछ आदमियों को ले जाओ और शहर के बाहर कुछ गांवों में जाओ, तीन दिन के भीतर मैं सौ कुंवारी लड़कियां देखना चाहता हूँ, नहीं दो सौ। तभी एक पावरफुल और स्ट्रॉन्ग आदमी आता है और वो तुरंत ही अपना सिर हिलाता है और इससे पहले कि वो जवाब दे पाता लीन वहां से चला जाता है। साथ ही वो बोल के जाता है कि ये बात किसी को भी पता नहीं चलनी चाहिए, हम सेक्ट मास्टर को काफी बड़ा सरप्राइज देंगे। इस टाइम पे उसके लिए दो सौ लड़कियों को इकट्ठा करना काफी आसान काम था। जिसके बाद लियान मुस्कुराते हुए अपने आदमियों की तरफ देखते हुए कहता है, क्या आपके पास एल्केमिस्ट के हिसाब से कोई अच्छा सजेशन है मेरे लिए? क्योंकि इस टाइम पे अब उसे सिर्फ एक एल्केमिस्ट की जरूरत थी। हालांकि लियान की आवाज अभी अभी गूंजी ही थी कि तभी एक आवाज आती है, आप चाहें तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। लियान इस कोल्ड वॉइस को सुनता है जिसमें ओरिजिन कोई भी मिली हुई थी, तो वो तुरंत ही अपने सामने की तरफ देखता है और उसी टाइम पे एक रोने और चिल्लाने की आवाज के साथ वो हट्टा कट्टा आदमी जिसे हंड्रेड, दो हंड्रेड, अबे टू हंड्रेड होता है वो लड़कियों को लेने के लिए भेजा गया था, वो बंदा भी हवा में उड़ता हुआ और ब्लड की वॉमिट करता हुआ आता है।
और वो जहाँ से भी उड़ता हुआ जा रहा था, खून ही खून बिखरता जा रहा होता है। तभी लियान अपने हाथ को बढ़ाकर उस आदमी को बड़ी मुश्किल से पकड़ता है और इसके बाद अपनी आंखों के कोने से उसे देखता है तो वो लगभग मर ही चुका था। तो वो तुरंत ही उसे पकड़ के पानी की झील में फेंक देता है और मजबूत आदमी को झील में फेंकने के बाद लीन उदास तरीके से अपने सामने ब्लैक फिगर को देखता है जिसकी बॉडी पर ब्लड के कुछ चौंकाने वाले धब्बे लगे हुए थे। तो लियान तुरंत ही कहता है, लीन तुरंत ही कहता है आप कौन हैं? और इस टाइम पे उसकी आंखें केवल जो यान को घूर रही होती है, जो कि उसके यहाँ पे बिना किसी अनाउंसमेंट के सीधा घुस आया था और मारपीट करने लगा था। और इस टाइम पे उसे डर था कि जॉन की पावर उससे कमजोर नहीं होगी। साथ ही लेन के कुछ हेल्पर्स भी एक एक कदम आगे बढ़ा देते हैं और मोनार्क स्पीड लेवल के पीक लेवल का ऑरा निकल जाता है और चारों तरफ फैलने लगता है। तभी जॉन कहता है आप ली इन है, है ना? और इसके बाद हरे कपड़े वाले आदमी को देखता है और उसके चेहरे पे स्माइल होती है, जिसके बाद जो यान कहता है तुम दोनों भाई, एक अपने साथियों को मार डालता है, दूसरा अपने नागरिकों को मारना चाहता है और अपने ही लोगों को मारना चाहता है। मुझे लगा ही था कि तुम्हारा छोटा भाई भी तुम्हारे ऊपर ही गया होगा। इस टाइम पे जॉन की आंखों में पूरा कोल्ड ऑरा होता है। हालांकि स्टार्टिंग में तो जोयान के पास कांगी ग्रुप को टारगेट करने का कोई भी निशान नहीं था, बट अब जोयान के पास काफी सारे रीजन थे, इसलिए लीन को मारना अब उसके लिए बोझ की बात नहीं थी। तभी वो सर्वेंट कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जिसने लीन को यह सजेशन दिया था। वो तो आग बबूला हो गया होता है और दोनों पैर जमीन में पटक कर वो लाल बत्ती और दो पंचों को लेकर भनभनाते हुए जो यान की तरफ निकलता है और कहता है four killing fist monarch spell. और इसके बाद चार स्ट्रॉन्ग एयर कंडेंस हो जाती हैं और जो यान की तरफ उड़ रही होती है, लेकिन जो यान इसे बिल्कुल भी सीरियसली नहीं लेता और वो बस उस आदमी को देख रहा होता है जो उसकी तरफ बढ़ रहा था। इस टाइम पे लीन भी उदास तरीके से अपने सर्वेंट को देख रहा होता है जिसके अटैक का सामना ओरिजिन किंग भी डायरेक्ट करने की हिम्मत नहीं करेगा। वो चारों एयर के झोंके स्पीड के साथ जो यान की तरफ जाते हैं और इसके बाद चार पावरफुल ब्लास्ट होते हैं, इससे आसपास का स्पेस भी सेटर हो रहा होता है। इस टाइम पे आसपास के पेड़ और झील भी कांप रही होती है इस एयर के कारण। तभी लीन वो काफी शौक होता है क्योंकि उसने जो यान को देखा था जो एक इंच भी अपनी जगह से पीछे नहीं हटा था, वहीं का वहीं खड़ा था और उसने देखा था कि ये यार जो कि जो यान के ऊपर प्रेशर कर रही थी। तभी जॉन अचानक से अपने हाथ को आगे बढ़ाता है और एक क्रिम्सन गोल्डन फ्लेम जॉन के हाथ में आ जाती है जो उन कोल्ड एयर्स को तुरंत ही गायब कर देती है। और दूसरी तरफ वो बंदा जिसने ये अटैक किया था और जॉन के अगल बगल घूम रहा था, वो भी जॉन के एक अटैक के साथ उड़ता हुआ जाता है। तभी दूसरा बंदा अपने ब्लेड के साथ उस जगह पे अटैक करता है जहाँ जोयान खड़ा था, लेकिन वो अटैक जोयान से बिल्कुल भी नहीं टकरा था। ये देखकर तो लीन और भी सरप्राइज होता है और इसके बाद वो तुरंत ही अपनी ओरिजिन क्वी को एक्टिवेट करते हुए आसमान में उड़ जाता है और अपने ऑरे को पूरी तरीके से अनलेस कर देता है। साथ ही वो जोयान की तरफ देखता है तो काफी शौक होते हुए कहता है क्या, क्योंकि उसने देखा था कि जॉन ने उसके साथियों को चारों तरफ बाउंड्री लाइन के बाहर उड़ा दिया था।
ये देखकर तो ली के जो सर्वेंट होते हैं उनके फेस इंप्रेशन बदल गए थे, क्योंकि उन सबकी पावर मोनार्क स्पिरिट लेवल के पीक लेवल पर थी और उन्हें कांगरी ग्रुप की बैकबोन माना जा सकता था और वो कहीं से आए हुए एक अननोन पर्सन के एक एक मुक्कों से उड़ते हुए जा रहे थे। ये तो पहले ही उनकी डिसरिस्पेक्ट थी।
हालांकि जब कोई सदमे में होता है तब लीन तुरंत ही जोयान के सामने आ जाता है और अपने दोनों ही हाथों से जो यान के ऊपर अटैक करता है, जिससे आसपास की जगह भी सेटर हो रही होती है। और इस अटैक को फील करके तो जॉन का भी दिल कांप उठता है, क्योंकि ये उन दोनों एम्परर से भी काफी स्ट्रॉन्ग था जो ली यान ने उस टाइम पे बुलाए थे। इसके बाद जॉन बिना किसी हिचकिचाहट के अपने ओरिजिन कुई को अफेयर करता है और इसके बाद जॉन की बॉडी से पावरफुल ओरिजिन कुई की वेब्स निकलती हैं और ये एनर्जी वेब्स ली इन के ऊपर अटैक कर देती हैं। ये देखकर ली इन भी काफी ज्यादा चौंक जाता है, क्योंकि उसने जॉन की जो पावर फील की थी वो मोनार्च स्पिरिट लेवल पर थी, लेकिन जॉन की जो ओरिजिन कुई थी वो काफी पावरफुल थी। हालांकि ये देखकर लीन जो यान का मजाक उड़ाते हुए कहता है, तुम तो एक मोनार्च स्पिरिट हो, तुम्हारी यहाँ घुसने की हिम्मत कैसे हुई? क्या तुम्हें नहीं पता मैं कौन हूँ? तुम्हें मरने से डर नहीं लगता? और उसके बाद तो लीन की आंखों में लाइट मसाल की तरह जलने लगती है और उसके हाथों में ओरिजिन कोई काफी ज्यादा कंडेंस होने लगती है। और इसके बाद जोयान और लीन की दोनों की पाम अटैक एक दूसरे से टकराती हैं और झील के ऊपर एक जोरदार टक्कर होती है, जिससे झील का पानी उबलने लगता है। और इसके बाद चारों तरफ धुआं धुआं होता है और दो फिगर्स तुरंत ही पीछे की तरफ चली जाती हैं। साथ ही इस टाइम पे जोयान काफी ज्यादा शौक भी होता है, क्योंकि वो इस फर्स्ट एक्सचेंज से ये बता सकता था कि वो अब तक जितने भी ओरिजिन किंग लेवल के वॉरियर से मिला था उनमें यह काफी ज्यादा पावरफुल था, बस इंकांग को अगर छोड़ दिया जाए तो। हालांकि जब लीन जमीन पर उतरता है तो वो देख सकता था कि जॉन काफी स्पीड के साथ उसकी तरफ बढ़ रहा होता है। ये देखकर वो काफी शौक होता है। हालांकि उसने अपने पाम अटैक में पूरी एनर्जी का यूज नहीं किया था, लेकिन एक नॉर्मल एम्परर भी, आई मीन ओरिजिन किंग भी उसके अटैक से इंजर्ड हो सकता था। जबकि जोयान तो मोनार्च स्पिरिट था, लेकिन उसे कुछ भी नहीं हुआ था, इसलिए लीन तुरंत ही कहता है इंटरेस्टिंग। और उसके बाद वो सोचता है कि अब जोयान का यूज वो अपनी हिडन टेक्निक का टेस्ट करने के लिए कर सकता है, जिसे उसने अभी अभी सीखा था। और उसके बाद लीन के हाथ फैल जाते हैं और उसकी आंखों में कोल्ड कोई कंडेंस होने लगती है और उसकी बॉडी में अचानक से इस कुई को देखकर काफी ज्यादा सभी लोग सरप्राइज होते हैं।
जिसके बाद सर्वेंट कहते हैं ये मास्टर की प्रोफाउंड आइस मूवमेंट टेक्निक है और ये एक हिडन टेक्निक है जो कि हाई रैंक मोनार्च स्पेल है या कि उससे स्ट्रॉन्ग ही है और कोई नॉर्मल एम्परर तो इसे छूकर ही मर जाएगा। ये लड़का तो अब हंड्रेड परसेंट मरने वाला है। लिन की बॉडी में अचानक से चेंजेस को देखकर उसके सर्वेंट काफी ज्यादा खुश होते हैं, क्योंकि वो प्रोफाउंड आइस मूवमेंट टेक्निक के हिडन कौशल को काफी ज्यादा अच्छी तरीके से जानते थे, जो लीन ने कुछ टाइम पहले ही मास्टर किया था और ये काफी ज्यादा खतरनाक चाल थी। तभी जॉन भी कहता है कितनी मिस्टीरियस और पावरफुल ओरिजिन कोई है। इस टाइम पे जॉन अपने रास्ते पे रुका होता है, भौहें बंधी हुई होती हैं, शायद वो हेल्पलेस भी फील कर रहा था। लेकिन तभी जोयान के चेहरे पे आती है अचानक एक मिस्टीरियस कोल्ड स्माइल और इसके बाद जोयान अपनी दोनों ही मुट्ठियों को बांधता है और क्रिम्सन गोल्डन फ्लेम उसमें अपेयर होती है। तभी अचानक आवाज आती है, जोयान अभी इतनी आसानी से एम्परर फ्लेम का यूज मत करो,
मुझे मुझे इसकी जरूरत है। और इस टाइम पे जोयो की ये रिक्वेस्ट फुल आवाज को सुनकर जोयान दंग रह जाता है और तुरंत उसके हाथों से उसकी फ्लेम गायब हो जाती है, जिसके बाद जॉन कहता है आखिरकार क्या हुआ, और वो लीन को देखने लगता है। ये पहली बार था जब जोयो उसकी एम्परर फ्लेम में शामिल हो गया था और इस टाइम पे तो जॉन की हार्ट बीट रुकी हुई होती है कि आखिरकार क्या होने वाला है। तभी जोयो कहता है मुझे नहीं पता, शायद ऐसा earth fire profound crystal beast के साथ लास्ट बैटल के कारण लगी चोटों के कारण होना चाहिए। हालांकि मुझे अच्छे से नहीं पता, इसीलिए मेरी बॉडी कमजोर हो गई है और मैं अपनी मेमोरीज को सेव करने के लिए और अपनी बॉडी को चेक करने के लिए origin I mean emperor flame का यूज करना चाहता हूँ, आई मीन यूज कर रहा हूँ। जो यो की रिस्पेक्टफुल आवाज को सुनकर, जो कि काफी ज्यादा थकावट से भरी हुई लग रही थी, जो यान का दिल भी मेल्ट हो जाता है। साथ ही जॉन के दिल में घबराहट भी आ गई होती है और वो चुपचाप सिर हिलाता है। जिसके बाद जॉन कहता है ठीक है, जितना जल्दी हो सके मैं इस फाइट को खत्म कर दूंगा और इसके बाद मैं देखूंगा कि तुम अपनी चोटों से कैसे ठीक होते हो। और इसके बाद जोयान की ओरिजिन को उसके पीठ के पीछे एक इल्यूजनरी फिगर में कंडेंस होने लगती है और ये ऑरा काफी ज्यादा मिस्टीरियस दिखाई दे रहा था, जिसके बाद वहां पे धीरे धीरे व्हाइट टाइगर बीस्ट की इल्यूजनरी फिगर अपीयर होती है। हालांकि प्रेजेंट टाइम पे जॉन का सबसे strong move eight direction thunder ruler था, लेकिन 3000 लाइटिंग फ्लेम के बगैर जॉन इसका यूज नहीं कर सकता था एक्सट्रीम लेवल पर, इसलिए जॉन ने व्हाइट टाइगर आर्ट का यूज किया था और जॉन अपनी पूरी पावर के साथ केवल इसकी white tiger second form shattering strike को ही अपेयर कर सकता था, जिसकी पावर एक हाई रैंक मोनार्क के स्पेल से ज्यादा ही स्ट्रॉन्ग थी। तभी लिनिया, लीन कहता है बच्चे तुम्हारी यहाँ आने की हिम्मत कैसे हुई, लगता है तुम कुछ ज्यादा ही ईगोफुल हो। इस टाइम पे जॉन के पीछे व्हाइट टाइगर को देखकर ली जिन को बिल्कुल भी झटका नहीं लगा था, वो तो बस कोल्ड स्माइल पास कर रहा था क्योंकि उसे लग रहा था वो जो यान को अभी के अभी मार देगा। हालांकि लीन तुरंत ही कहता है तुमने मेरे छोटे भाई को देखा है, वो कैसा है? और इस टाइम पे उसकी वॉइस में किलिंग इंटेंट हो रहा होता है। तभी जोयान कहता है अगर वो किस्मत वाला रहा तो उसे जिंदा बच जाना चाहिए, वरना मैं नहीं जानता। इस टाइम पे जोयान के वॉइस में भी किलिंग इंटेंट हो रहा था क्योंकि वो तो इन दोनों भाइयों से नाराज था। तभी लीन कहता है भाग्यशाली और उदास हो जाता है। और इसके बाद वो जॉन की तरफ देखते हुए कहता है चाहे तुम कितने भी लकी क्यों ना हो, तुम आज यहाँ से जिंदा नहीं बच पाओगे। और इसके बाद लीन जो यान की तरफ बढ़ता है और उसकी बॉडी जहां से भी गुजर रही थी आइस की एक लेयर छाती जा रही थी और profound earth profound ice technique की जो पावर थी वो काफी मिस्टीरियस थी। तभी लीन कहता है प्रोफाउंड आइस टेरेंट किल, और जैसे उसकी कोल्ड वॉइस जमती है उसके आसपास तुरंत ही आइस के ब्लेड इकट्ठा हो जाते हैं जो कि साइज में दर्जनों फीट थे। और इस टाइम पे इन आइस ब्लेड्स ने चारों तरफ से लीन को कवर कर रखा होता है। और इस टाइम पे लीन की चिल्लाने की आवाज के साथ वो आइस ब्लेड जो यान की तरफ बढ़ने लगते हैं। तभी जो यान भी कसकर अपने पंच को बांध लेता क्योंकि वो भी सरप्राइज था अपनी तरफ बढ़ रहे इन आइस ब्लेड को देखकर। जिसके बाद जॉन कहता है लीन ये वास्तव में फायर्स रैंकिंग में 200 के अंदर रैंक करने के लायक है। इस टाइम पे जॉन ने इस अटैक से काफी ज्यादा प्रेशर फील किया था, जिसके बाद जॉन कहता है ठीक है। और इसके बाद अचानक जॉन सीरियस होता है और उसकी बॉडी की कोई
पीछे के व्हाइट टाइगर के अंदर जाने लगती है, जिसके बाद जॉन कहता है white tiger sky shattering strike. और इसके बाद वो व्हाइट टाइगर का पावरफुल रोर और वो बिना किसी डर के आइस ब्लेड्स की तरफ भागने लगता है। और इस टाइम पे व्हाइट टाइगर के आसपास जो ऑरा निकल रहा था उसके कारण आसपास की जगह भी फ्लक्चुएट हो रही होती है। हालांकि जोयान एम्परर फ्लेम का यूज नहीं कर पाया था, लेकिन जोयान ने व्हाइट टाइगर आर्ट को सबसे स्ट्रॉन्ग अटैक को यहाँ पे परफॉर्म किया था। कुछ ही टाइम के अंदर वो आइस ब्लेड और व्हाइट टाइगर एक दूसरे से टकरा जाते हैं और इसके बाद चारों तरफ एक कोल्ड ऑरा बिखर जाता है। साथ ही एक पावरफुल व्हाइट टाइगर बीस्ट का रोर सुनाया जाता है। टाइगर बीस्ट की आंखें बिल्कुल रेड होती हैं और साथ ही साथ वो उस आइस ब्लेड के ऊपर चढ़ा हुआ होता है। साथ ही जॉन भी इस टाइम पे काफी सीरियस होता है। तो दूसरी तरफ लीन भी काफी ज्यादा चौंक जाता है जब उसने देखा था कि जॉन के अटैक ने उसके अटैक को रोक दिया था। तभी लीन एक क्रूअल स्माइल करता है और इसके बाद अपनी बॉडी के ऑरे को अपने ब्लेड में डालने लगता है, जिससे ब्लेड का ऑरा और भी ज्यादा बढ़ जाता है। और इसके बाद वो जमीन और टाइगर बीस्ट को भी सप्रेस करने की पूरी कोशिश करने लगता है। यह देखकर जो यान के फेस इंप्रेशन बदल जाते हैं कि ये बंदा सच में काफी ज्यादा पावरफुल है और सभी ओरिजिन किंग्स के बीच में इसे स्ट्रॉन्ग माना जा सकता था। साथ ही जॉन को नहीं पता था कि एम्परर फ्लेम की सपोर्ट के बिना क्या वो लीन को हरा पाएगा या नहीं, लेकिन जॉन को किसी भी हालत में लीन को हराना था, इसलिए जॉन तुरंत ही सीरियस होता है और अपनी जीभ को काटता है, जिससे एक गोल्डन ब्लड ड्रॉप निकलती है जो कि उसके सामने उसकी ओरिजिन क्वीन में मिल जाती है और ओरिजिन क्वीन गोल्डन लाइट की तरह साइन होने लगती है। और इसके बाद व्हाइट टाइगर जो कि पावरफुल तरीके से रोर कर रहा होता है अचानक से भड़क उठता है, जैसे कि उसने अपनी पावर वापस पा ली हो, और एक बार फिर से उस आइस ब्लेड के ऊपर अटैक कर देता है। तभी लीन हंसते हुए कहता है, अच्छा बच्चा, तो तुम अपनी बॉडी के ब्लड एसेंस का यूज करना चाहते हो। इस टाइम पे वो अपने दिल में हैरान भी था कि एक मोनार्च स्पिरिट उसके इतने खतरनाक और पावरफुल अटैक को इतने देर तक रोकने में कैपेबल है। अगर वो फ्यूचर में बड़ा होगा तो ये उसके लिए काफी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती थी। और जब लीन ये सोचता है तो उसके चेहरे पे एक क्रूअल स्माइल आ जाती है और किलिंग इंटेंट और एक बार फिर से बढ़ जाता है, जिसके बाद वो अपनी बॉडी की पूरी ओरिजिन क्वी का यूज करके अपने आइस ब्लेड को और भी स्ट्रॉन्ग करने लगता है, जिससे वो आइस ब्लेड और भी हार्ड और स्ट्रॉन्ग दिखाई दे रहा था। तभी जो यान भी यह देख अपने दांतों को भींचता है और इसके बाद अपनी हथेली को आगे बढ़ा देता है, लेकिन तभी वो व्हाइट टाइगर अचानक से गरजता है और इसके बाद एक पावरफुल फोर्स के साथ जोयान पीछे की तरफ उड़ता हुआ जाता है। और जैसे ही जॉन जमीन में गिरता है तो उसके हाथ फैले हुए होते हैं और उसमें तुरंत ही उसका ब्लू फ्लेम रूलर आ चुका होता है। और इस टाइम पे जोयान एक भी टाइम या सेकंड को बर्बाद नहीं करता और तुरंत ही ली इन की तरफ किलिंग इंटेंट और के साथ बढ़ जाता है। दूसरी तरफ जोयान को गुस्से में लाल होता हुआ देखकर ली इन गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है, तुम यहाँ से आज नहीं भाग पाओगे। और इसके बाद वो भी अपने हाथों में पर्पल ब्लू कलर की एक स्टिक पकड़ लेता है और जोयान की तरफ बढ़ जाता है। और जिस टाइम पे लीन और जोयान एक दूसरे की तरफ बढ़े थे उस टाइम पे उस आइस ब्लेड ने व्हाइट टाइगर को भी डिस्ट्रॉय कर दिया था।
और इस टाइम पे लीन की स्टिक और जोयान का रूलर एक दूसरे से टकराते हैं और इसके बाद एक आवाज के साथ लीन अनट्रस्टेड तरीके से पीछे की तरफ हट जाता है और उसका हाथ कांप रहा होता है और साथ ही साथ अंगूठे और उसकी बगल वाली उंगली के बीच का हिस्सा फट गया था जिससे ब्लड निकल रहा होता है, जिससे वो स्टिक भी रेड हो गई होती है। तभी लीन जोयान के ब्लू फ्लेम रूलर को देखते हुए कहता है हेवनली वेपन, और इस टाइम पे वो काफी शौक होता है। और इसके बाद वो तुरंत ही जोयान की तरफ देखते हुए कहता है आप कौन हैं? कैपिटल ऑफ कैओस में बहुत ही कुछ लोग हैं जिनके पास हेवनली वेपन है और वे सभी लोग पावरफुल और पॉपुलर पर्सन हैं। साथ ही इस टाइम पे उसके सामने जो पर्सन था वो तो केवल एक मोनार्च स्पिरिट था, लेकिन उसके पास भी वास्तव में एक डिवाइन वेपन हेवनली वेपन था। इसीलिए लीन को टेंशन होती कि उसने किसे नाराज कर दिया, क्योंकि अगर वो किसी बड़ी पावर हाउस या बैकग्राउंड से होता तो ये उसके कांगरी ग्रुप के लिए मुसीबत हो जाती। हालांकि तुरंत ही वो गुस्सा भी हो जाता है क्योंकि चाहे कुछ भी हो जॉन ने उसके कांगरी ग्रुप को भड़काने की हिम्मत की थी, इसीलिए जॉन का आज मरना पक्का था। साथ ही उसके पास एक हेवनली वेपन नहीं था तो जो यान को मार के उसे वो भी मिल जाएगा। ये सोचकर लीन बिना झिझके एक बार फिर से अपने आइस ब्लेड को जो यान की तरफ बढ़ा देता है। तभी लीन के अटैक को देखकर जॉन की बॉडी का खून उबलने लगता है क्योंकि उसके सामने का ओपोनेंट ओरिजिन किंग से काफी स्ट्रॉन्ग था और अगर उसने अपनी पूरी पावर का यूज नहीं किया होता तो आज वास्तव में जॉन मारा जाता। जिसके बाद जो यान उस आइस ब्लेड को अपनी तरफ आते हुए देखकर तुरंत ही ब्लू फ्लेम रूलर को कसकर पकड़ता है और इसके बाद एक पावरफुल स्लैश के साथ अपनी ओरिजिन क्वी को ब्लू फ्लेम रूलर में डालने लगता है, जिससे लाइटिंग अपेयर होने लगती है और एक lightning dragon blue flame ruler के आसपास घूमने लगता है। जिसके बाद जॉन कहता है thunder dragon prism prison domain, और इसके बाद जो यान अपने ब्लू फ्लेम रूलर को स्लैश करता है और तुरंत ही एक ड्रैगन प्रिजन डोमेन जोयान के रूलर से निकलकर ली इन की तरफ चार्ज हो जाता है। ये देखकर ली इन तुरंत ही कहता है हेवनली वेपन एम्परर स्किल। उसने देखा था थंडर ड्रैगन प्रिजन डोमेन उसकी तरफ बढ़ रही है तो उसके फेस इंप्रेशन बदल जाते हैं और इसके बाद उसका फॉर्मेशन अचानक से चेंज होता है और वो अपने आइस ब्लेड को तुरंत ही हजारों छोटे छोटे आइस ब्लेड में बदलकर प्रिजन डोमेन की तरफ चार्ज कर देता है। जिसके बाद आसमान में हजारों छोटे छोटे लाइटिंग ड्रैगन और आइस के वो नीडल्स एक दूसरे से टकराने लगते हैं और इसके बाद अचानक से एक ब्लास्ट की आवाज के साथ वो दोनों ही अटैक अचानक से गायब हो जाते हैं, जिसके बैकलेस फोर्स के कारण जोयान पीछे की तरफ उड़ता हुआ जाता है, लेकिन वो अपने ब्लू फ्लेम रूलर को जमीन में गड़ा देता है जिससे उसकी स्पीड थोड़ा सा स्लो हो जाती है और जमीन पे एक बड़ी नाली सी बन गई थी। तभी जॉन को पीछे उड़ता हुआ देखकर लीन जोयान की तरफ देखता और चिल्लाते हुए कहता है नहीं, ये कैसे पॉसिबल है, मेरी प्रोफाइंड आइस मूवमेंट टेक्निक। इस टाइम पे तो उसके हाथ दोनों कांप रहे होते हैं। हालांकि उसे पता था कि व्हाइट टाइगर ने उसके इस ब्लेड की आइस ब्लेड की पावर को काफी ज्यादा यूज कर लिया था और कंज्यूम कर लिया था, लेकिन इतनी जल्दी एक अटैक के साथ उसे अपने अटैक के टूटने की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। हालांकि इस टाइम पे जोयान का चेहरा भी पीला पड़ चुका होता है और इसके बाद वो ब्लू फ्लेम रूलर को पकड़ के धीरे धीरे खड़ा होता है। लेकिन तभी जोयान जब अपने सामने देखता है तो काफी शौक होता है क्योंकि जॉन ने देखा था व्हाइट कलर के कपड़े पहने हुए यंग, एक यंग लड़का उसके सामने खड़ा हुआ था। उस लड़के के काले बाल उसके कंधों तक थे, चेहरे पे काफी प्राउडफुल इंप्रेशन, काफी सुंदर और हैंडसम लग रहा था ये लड़का। और इस टाइम पे वो केवल जोयान को देख रहा होता और ली इन को, जो एक दूसरे के साथ फाइट कर रहे थे। तभी ली इन भी इसे नोटिस करता है और उस लड़के की तरफ देखते हुए वो अपनी भौहें टेढ़ी करता है और कहता है तुम युनलुओ एकेडमी से युआन तियानमू हो।
ये सुनकर जो यान भी चौंक जाता है और उस व्हाइट लड़के को ध्यान से देखता है। उसने इस युआन तियान मू इसके बारे में पहले कभी नहीं सुना था। तभी तियान मू कहता है, तुम लीन हो, लेकिन ये लड़का कौन है जो केवल एक मोनार्च स्पिरिट है? फिर भी उसने अपनी पावर के साथ इतना पावरफुल अटैक किया था कि मुझे तुम दोनों के अटैकों को रोकने के लिए अपनी 90% पावर का यूज करना पड़ गया। और इस टाइम पे युआन तियानमुन स्माइल कर रहा होता है और उसके इंप्रेशन काफी शांत होते हैं। तभी लीन भी काफी उदास हो जाता है क्योंकि उसके काफी सारे सर्वेंट जो यान के हत्थे चढ़कर जमीन पर लेट चुके होते हैं। इसलिए वो तुरंत ही उसे देखते हुए कहता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मुझे नहीं लगता कि इन दिनों कांगरी ग्रुप और युल्लो एकेडमी के बीच में कोई भी संघर्ष हुआ है। दूसरी तरफ जोयान भी उस लड़के को देख रहा होता है तो उसका दिल भी थोड़ा सा हिल गया होता है और इसके बाद वो थोड़ा दूर आता है। उसे अच्छी तरीके से पता था कि स्ट्रेंथ, इस तरीके की स्ट्रेंथ अगर वास्तव में युल्लो एकेडमी के किसी डिसाइबल के पास थी तो ये बैली डिसाइबल्स के टॉप टेन लोगों में से ही एक होने चाहिए। तभी युआन तियानमुन कहता है, आपने कहा मैं यहाँ क्यों आया हूँ? मुझे लगता है कि तुम हमारी एकेडमी के फायर्स रैंकिंग में इंटर हो चुके हो, तो क्या मुझे तुम्हें मारने के लिए कोई रीजन चाहिए? हालांकि मैं बैली डिसाइबल हूँ और मुझे इनाम चाहिए अगर, तो मुझे कम से कम टॉप हंड्रेड के अंदर के लोगों को मारने की जरूरत है, लेकिन टॉप हंड्रेड के लोगों को ढूंढना काफी मुश्किल है। इसलिए जब मैं यहाँ से गुजर रहा था तो मुझे आप दिख गए और आपकी प्रोफाउंड आइज टेक्निक के साथ आप मुश्किल से हंड्रेड में जगह बना सकते हैं, इसीलिए आपका सिर मेरे लिए यूजफुल होना चाहिए। और इसके बाद युआन तियानमुन जो यान को देखता है और इसके बाद अपने हाथों को जोड़ते हुए कहता है, ब्रदर मुझे लीन का हेड लेने दो, मैं तुम्हें निश्चित तौर पर मुआवजा दूंगा। युआन तियानमुन की बातों को सुनकर तो लीन का चेहरा पीला पड़ गया था और आंखों में काफी ज्यादा गुस्सा था। हालांकि ये कहा गया था कि युनलुओ एकेडमी के बेली डिसाइबल के अंदर जो मुयू यांग था उसे अभी भी ओरिजन यानी एम्परर कल्टीवेशन लेवल पर पहुंचना था, लेकिन जो युआन तियानमुन था उसकी पॉपुलैरिटी भी कम नहीं थी, लेकिन वो मु युआंग की तरह चौंकाने वाला नहीं था। तभी जो यान युआन तियानमुन की तरफ देखकर चौंक जाता है और धीरे से अपना सिर हिलाता है, जिसके बाद कहता है, मुझे खेद है लेकिन मैं भी इसका सिर ले जाना चाहता हूँ। ये सुनकर युआन तियानमुन चौंक जाता है और जो यान की तरफ देखते हुए उसके चेहरे पे हल्की सी मुस्कान होती है और इसके बाद वो कहता है, मैंने इसे अभी देखा है, आपकी पावर के साथ मुझे डर है कि आप उसे मुश्किल से ही मार पाएंगे और ये भी अभी कंफर्म नहीं है कि आप उसे मार पाते हैं या नहीं। तभी लीन के माथे पे भी नसें निकल आई होती हैं इन दोनों की बातें सुनकर। हालांकि वो तुरंत ही अपने आप को कंट्रोल करते हुए कहता है, क्योंकि तुम दोनों मेरा सिर चाहते हो तो तुम लोग एक एक करके आ सकते हो, देखते हैं पहले कौन ले जाएगा। हालांकि उसे पता था कि यान तियानमुन जो यान से काफी ज्यादा स्ट्रांग था, लेकिन उसे पता था कि अगर ये दोनों लोग एक साथ उसके ऊपर अटैक नहीं करते तो अलग-अलग वो दोनों से जीत सकता है। लीन की बातों को सुनकर युआन तियानमुन स्माइल करता है जॉन की तरफ देखते हुए कहता है, क्योंकि ब्रदर आप पहले फाइट करना चाहते हैं इसीलिए आप पहले जा सकते हैं। और उसके चेहरे पे एक अजीब सी स्माइल होती है और लीन भी जब ये सुनता है तो उसके चेहरे पर एक कोल्ड स्माइल होती है, क्योंकि अगर युआन तियानमुन ने इंटरफेयर नहीं किया था तो उसके लिए जॉन से जीतना काफी ईजी हो गया था, क्योंकि जो यान को वो अपने लिए ओपोनेंट बिल्कुल भी नहीं समझता था। तभी जॉन कहता है, मुझे जीतने देने के लिए धन्यवाद। और इसके बाद इंप्रेशनलेस तरीके से युआन तियानमुन की तरफ देखता है। हालांकि तभी अचानक एक आवाज आती है, यहाँ पे अशांति बहुत बढ़ गई है, लगता है कोई आया है, तो जो कोई भी यहाँ आया है आप पहले यहाँ से चले जाइए।
ये सुनते ही युआन तियानमुन काफी सीरियस हो जाता है और तुरंत अपने सिर को घुमाता है तो उसकी आंखों के सामने पर्पल लाइट फ्लैश होती है और इसके बाद वो कुछ पावरफुल औरों को अपनी तरफ आता हुआ देख सकता था। तभी युआन तियानमुन स्माइल करते हुए कहता है, ये कांगरी ग्रुप के बाकी के ब्रांचेस के लोग हैं, अच्छा है कि वे यहाँ पे हैं, चलो मिलकर उनकी देखभाल करते हैं। इस टाइम पे युआन तियानमुन ने फील किया था कि उनमें से सबसे स्ट्रॉन्ग केवल ओरिजिन किंग लेवल के पीक लेवल पर था और मोनार्च कल्टीवेशन या कि एम्परर कल्टीवेशन लेवल पर कोई नहीं था, इसलिए उसे डरने की जरूरत नहीं थी। तभी जियान कहता है, आप काफी स्ट्रॉन्ग हैं, लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ ये जगह कैनेरी ग्रुप बेस कैंप है। हालांकि मैंने सुना है कि यूनलो एकेडमी में जियोई ने खुद एक ग्रुप को पूरी तरीके से तहस नहस कर डाला था। ऐसा लगता है कि ब्रदर युआन उनका भी यही मोटिव है। और इसके बाद युआन हल्के से स्माइल करता है। जो यान की बात को सुनकर युआन तियानमुन वो थोड़ा सा उदास हो जाता है। उसे पता था कि उस टाइम पे जोई से कुछ पॉइंट से आगे था और स्ट्रॉन्ग था और उसने अपनी पूरी पावर के साथ नाइन्टी सेवेंथ रैंक के सेक्ट के मेंबर्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए किया था। लेकिन प्रेजेंट टाइम पे कांगरी ग्रुप जो यू द्वारा मारे गए सेक्ट और डिसाइबल के कंपैरिजन में काफी ज्यादा थी। अगर अपनी पावर के साथ यहाँ पे मू युआंग और लिन डाओ भी होते तो भी ये उनके लिए इम्पॉसिबल होता। हालांकि जल्दी से युआन तियानमुन खुद को कंट्रोल करता है और अपने माथे से पसीने को पोंछकर एक स्माइल पास करता है और तुरंत ही जो यान के पास आ जाता है। और इसके बाद वो अपनी जगह से गायब होकर सीधा ही जो यान के पास आता है और कहता है, तुम मुझे अपने ऊपर अटैक करने के लिए मजबूर कर रहे हो। और इसके बाद युआन तियानमुन जो यान की तरफ देखते हुए कहता है, तुम कौन हो? इस टाइम पे जो यान को भी पता था कि अगर कांगरी ग्रुप से उसे निपटना है तो उसे एक हेल्पर की जरूरत होगी और प्रेजेंट टाइम पे युआन तियानमुन ही उसकी मदद कर सकता था। इसलिए जब युआन तियानमुन जो यान के ऊपर अटैक करने वाला होता तो जो यान तुरंत ही कहता है, जो यान युनलुओ एकेडमी का डिसाइबल। इस टाइम पे जो युआन तियानमुन से कुछ भी नहीं छिपाता और उसे अपना नाम बता देता है। तभी युनलुओ तभी युआन तियानमुन कहता है, युनलुओ एकेडमी जो यान, आपकी पावर के साथ आपको ड्रैगन रैंकिंग में होना चाहिए, लेकिन मैंने तो इसके बारे में कभी नहीं सुना। इस टाइम पे तो वो काफी ज्यादा चौंक गया होता है और कुछ गुस्सा भी होता है। हालांकि बैली रियलम के अंदर कुछ ही लोग थे और वो शायद ही कभी मिलते थे, लेकिन उन्हें इस बात पे पूरा विश्वास था कि जोयान नाम का बैली के अंदर कोई भी डिसाइबल नहीं था, क्योंकि ड्रैगन रैंकिंग उसमें सभी के नाम आते थे। तभी जोयान कहता है, एल्डर युआन काफी चीजों में व्यस्त रहते हैं, इसीलिए हो सकता है कि उन्होंने मुझे नोटिस नहीं किया होगा। उन दोनों की बातों को सुनकर ली इन तो हंसने लगता है और इसके बाद वो अपने हाथों में एक पावरफुल अटैक को चार्ज करने लगता है जो कि काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा था। तभी युआन तियानमुन हंसते हुए युआन से कहता है, ठीक है, क्योंकि तुम युनलो एकेडमी से हो, मैं सीनियर तुम्हारी मदद जरूर करूंगा। और इसके बाद वो मुड़कर अपने हाथों को फैलाता है और उसमें पर्पल कोई और कंडेंस होने लगता है और कुछ ही टाइम के अंदर ये पर्पल कोई एक स्मॉल ब्लेड में कंडेंस हो जाती है और आसपास का एरिया पूरी तरीके से पर्पल कोई के ऑरे में कवर हो जाता है। जिसके बाद युआन तियानमुन कहता है, हेवनली पर्पल एस्ट्रल ब्लेड। और इसके बाद वो एस्ट्रल ब्लेड एक पावरफुल पर्पल ड्रैगन की तरह रोर करता है और इसके बाद स्पीड के साथ लीन की तरफ जाता है और लीन से टकराता है, जिसके कारण इसके बैकलेस फोर्स से लीन उड़ता हुआ सीधा ही झील के अंदर जाकर गिरता है और वो पूरी झील बुरी तरीके से कांपने लगती है। युआन तियानमुन के पावरफुल अटैक को देखकर तो जो यान का दिल भी घबरा गया था और इस टाइम पे इस अटैक को देखकर जुआन को पता था कि अगर वो अपनी एम्परर फ्लेम का यूज नहीं करता तो वो कभी भी इस अटैक को नहीं रोक पाएगा। जिसके बाद जोयान अपनी नजरों को नीचे कर लेता है क्योंकि उसे नहीं पता था कि जोयो अभी किस हालत में होगा, क्या उसकी बॉडी की चोटें कम हुई होंगी। जिसके बाद जोयान वापस से युआन तियानमुन की तरफ देखता है और कहता है, वैली रियलम के सभी डिसाइपल काफी ज्यादा पावरफुल होते हैं, जैसा कि उनसे उम्मीद की जाती है। झुकू ने जियो यान को बताया था कि वैली रियलम का हर एक डिसाइपल काफी ज्यादा पावरफुल था और इस टाइम पे लीन जो कि अपनी पावर के साथ ओरिजिन किंग के पीक लेवल पर पहुंच गया था, उसने अपनी पावर को चाहे पूरा ही क्यों ना लगा दिया हो, युआन तियानमुन के एक ही अटैक से उड़ता हुआ चला गया था, जिससे यह भी पता चलता था कि युआन तियानमुन कितना पावरफुल था। तभी युआन तियानमुन स्माइल करते हुए कहता है, रियलम इन वैली आखिरकार युल्लो एकेडमी की सबसे पावरफुल स्ट्रेंथ है और अगर हम उसके डिसाइबल होकर इस लेवल के ओपोनेंट को नहीं हरा पाए तो ये तो उसकी रिस्पेक्ट में एक दाग होगा। उसे अच्छी तरीके से याद था कि उस टाइम पहले म्यू युआंग ने ओरिजिन किंग लेवल के एक्सपर्ट को मार डाला था, वो भी एक ही अटैक के साथ, जब वो मोनार्च स्पिरिट लेवल पर था। और इस टाइम पे वो भी यही सोच रहा होता है कि वो इस तरह की पावर को कब हासिल कर पाएगा। जिसके बाद युआन तियानमुन अपनी जगह से गायब होकर उस झील के ऊपर अपीयर होता है और इसके बाद वो कहता है, सरनेम ली वाले बंदे, मेरे साथ अब ज्यादा खेल मत खेलो और जल्दी बाहर आओ, वरना मैं इस पूरी जगह को तहस नहस कर दूंगा। हालांकि उसे पता था कि उसका अटैक काफी ज्यादा खतरनाक था, लेकिन इस अटैक से लीन का मरना इम्पॉसिबल था। आखिरकार बाद वाला एक एक्सपर्ट था जो कि ओरिजिन किंग लेवल में काफी आगे बढ़ चुका था और उसकी आइस प्रोटेक्शन के साथ उसे हल्के में नहीं लिया जा सकता था। हालांकि युआन तियानमुन गुस्से से कई बार चिल्लाता, लेकिन उसे लीन की आवाज और कोई भी खबर नहीं मिलती। हालांकि तभी सडनली जोयान के पीछे से एक जगह फटती है और एक पानी से भीगी हुई ह्यूमन फिगर वहां से निकलती है और उसके हाथ की एक छोटी सी रॉड जोयान की पीठ के ऊपर अटैक कर देती है। साथ ही इस टाइम पे लीन की आंखें लाइटिंग की तरह तेज होती है और उसके हाथ में जो छोटी रॉड थी उसमें काफी मिस्टीरियस पैटर्न थे और उससे स्पिरिचुअल लाइट धीरे धीरे रिलीज हो रही होती है जो कि किसी को भी चौंका सकती थी। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है, मारो। और इस टाइम पे लीन के मुंह के पास ब्लड के निशान भी थे और उसका ऑरा काफी वीक था, जिसका मतलब था कि युआन तियानमुन के अटैक से वो हैवीली इंजर्ड हो गया था। हालांकि लीन जिस टाइम पे पानी से बाहर आता है, जोयान ने भी इसे फील कर लिया था और अपने आसपास के मर्डरस ऑरे को भी, इसलिए जोयान तुरंत ही डिसीजन लेता है और ओरिजिन कोई से व्हाइट टाइगर की फर्स्ट फॉर्म को क्रिएट करके सीधा ही अटैक कर देता है, जो कि होती है white tiger spirit slicing flash, और अपनी जगह से जोयान गायब हो जाता है उसकी स्पीड का यूज करके। साथ ही व्हाइट टाइगर आर्ट की जो पहली आर्ट थी white tiger spirit sealing flash, ये न केवल पावरफुल अटैक टाइप लाइट को रिलीज करती थी बल्कि इसके कारण अचानक से स्पीड भी बढ़ जाती थी, जिससे जॉन काफी स्पीड के साथ काफी दूर तक ट्रेवल कर सकता था। और जॉन की नाइन रिवॉल्विंग विंड टेक्निक के कंपैरिजन में भी ये स्ट्रॉन्ग लग रही थी। हालांकि जॉन जब अपनी जगह से गायब हुआ तो लीन की वो छोटी सी रॉड उस जगह पे टकराती है और वहाँ कुछ नहीं होता। ये देखकर लीन तुरंत ही कहता है, कितनी फास्ट स्पीड। तभी युआन तियानमुन का भी सेम फेस इंप्रेशन होता है और जब उसने जॉन की स्पीड को देखा था और लीन के अटैक से बचते हुए देखा था तो वो भी चौंकते हुए कहता है, ये वास्तव में कौन है, ये इनर यार्ड में तो कोई नहीं है। इस तरीके की पावर, इस तरीके के बंदा, इसे ड्रैगन रैंकिंग में टॉप टेन में होना चाहिए। ये इम्पॉसिबल है कि मैंने इसके बारे में कभी नहीं सुना। और इसके बाद युआन तियानमुन जो यान को देखता है जो कि धीरे धीरे दूर अपीयर हो रहा होता है। तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं पर एंड करूंगा और नेक्स्ट एपिसोड पे हम फाइट को कवर कर देंगे। और आई होप कि आप लोग को ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। काफ़ी ज़्यादा थक गया हूँ, तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट एपिसोड पे। बाय बाय थ्री फैमिली।